नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर हाजिर हो गए हैं आपके सामने और आज का जो टॉपिक होने वाला है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस पे बात करेंगे। लेकिन पहले बता दें ये जो नीचे नंबर हैं ये आपके लिए हैं। प्रोग्राम में गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होती है, टिप ऑफ द डे के बारे में बात होती है जो अंत में होती है, और लेकिन मेनली जो फोकस रहता है वो ज्योतिष के ऊपर रहता है। साथ के साथ पूरी ज़िंदगी किस एंगल पर इवॉल्व कर रही है आपकी, उस पर भी फोकस रहता है। क्योंकि अक्सर Sunil ji के पास जो लोग आते हैं वो उन्हें क्या कहते हैं, उनकी दुविधा कैसी होती है, मुश्किल कैसी होती है, उसी को लेके ये प्रोग्राम्स जो हैं वो प्लान किए जाते हैं। एंड समटाइम्स तो प्लान भी नहीं होते हैं, ऐसे लगता है कि आज इसके ऊपर बात करनी चाहिए क्योंकि लोग परेशान हैं, तो उसी के ऊपर बात की जाती है। तो उम्मीद है कि आप इस पेंडेमिक में भी अपना ध्यान जो है वो अच्छे से रख रहे होंगे। बाकी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जानते हैं क्यों? क्योंकि वरना घर बर्बाद हो सकते हैं। आज मैं आपको बोलूँगी, मैंने आज तक कभी आपको नहीं बोला लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मैंने कभी आपको नहीं बोला, लेकिन आज मैं आपको ये तीनों चीज़ें बोलूँगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसा करने से आज आप बहुत सारी जिंदगियां बचा लेंगे। शराब की बात होगी, नशे की बात होगी, घरों के घर उजड़ गए, बर्बाद हो गए, माओ की कोख सूनी हो गई, लेकिन इसका हल नहीं मिल सका। आज इसका हल ढूंढने की कोशिश करेंगे और हमारे साथ हैं Sunil ji, जो कि हमेशा अग्रणी रहते हैं, आगे रहते हैं ऐसे मामलों को हल करने में। तो बात करते हैं Sunil ji से। बहुत ही बड़ी आज एक वैदिक रेमेडी इस मंच के ऊपर बताई जाएगी, सो स्किप मत कीजिए, आगे मत जाइए, क्योंकि आज ये पूरा एपिसोड जो है ये जिंदगी से जुड़ा हुआ है। हमें मौत से बचना है, हमें जिंदगी को आगे लाना है। स्वागत कर लेते हैं पहले। बहुत बहुत स्वागत है Sunil ji.
नमस्कार पुनीत जी। नमस्कार जी।
Sunil ji, शराब, हालांकि हम किसी को ये नहीं कहते आप पीजिए या नहीं पीजिए, ये हर किसी का निजी मामला है, ये पर्सनल मामला है।
जी।
फिर लोग कहते हैं सरकारें बेचती हैं तो आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है, ये सारी चीज़ समझ में आती है।
जी।
लेकिन इतनी डोज हो जाना, इतना पीना कि लिवर खराब होने से आप अपनी ज़िंदगी गंवा बैठते हो, आप अपना संतुलन गंवा बैठते हो, आप अपना परिवार गंवा बैठते हो और अल्टीमेटली आप अपनी जान गंवा बैठते हो।
जी। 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 जी।
आज इसका हल बताइए प्लीज।
पुनीत जी, हल बताने से पहले सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि हल जानना ज़रूरी है, इसका रीज़न जानना बड़ा ज़रूरी है।
जी।
जब तक रीज़न ना पता हो तब तक सोल्यूशन का करने का फ़ायदा नहीं है, ना ही आपको समझ आएगा। आपने कहा सरकार कहती है कि मतलब सरकार नहीं कहती कि आप शराब पीजिए, यहाँ आपने सरकार की बात उठाई है, यहाँ सरकार ये नहीं कहती, मैं यहाँ ये अपना एड ऑन करना चाहूँगा कि पी के आप सड़कों पे गिरते फिरें। और हर चीज़ की एक लिमिट होती है, हर चीज़ की, चाहे वो शराब है चाहे वो कोई भी चीज़ है। जब चीज़ हद से ऊपर बढ़ती है वो नशा कहलाती है, और नशा कोई भी हो, किसी भी चीज़ का हो, वो खतरनाक साबित होता ही होता है, चाहे वो पैसे का नशा हो, चाहे वो किसी चीज़ का जुनून हो, चाहे वो शराब का नशा हो, चाहे वो सिंथेटिक नशा की बात हो। आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ आपसे वो शराब के ऊपर है, सिंथेटिक नशे के ऊपर नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ Alcohol से जुड़ा हुआ है और जिनके लोगों के घरों के घर बर्बाद हो चुके हुए हैं शराब की वजह से, उनके लिए सोल्यूशन देने जा रहा हूँ। उनके लिए कारण भी बताऊंगा और इसका हल भी बताऊंगा कि हल इसका कैसे किया जा सकता है। बहुत बड़ी एक वैदिक रेमेडी है, मुझे किसी संत से मिली थी, मैंने जब मैं सीखता था तो मुझे किसी से मिली थी और मैं आज आपसे शेयर करूंगा क्योंकि ये बड़ी इफेक्टिव है। कई बार लोग आते हैं तो मैं ये शेयर करता हूँ रेमेडी। रेमेडीज़ बहुत सारी हैं, लेकिन ये वाली जो आज मैं बताऊंगा ये काफ़ी इफेक्टिव है, अच्छे रिजल्ट हैं इसके, इसके सर्टन प्रिंसिपल हैं, इसके सर्टन रूल्स हैं इसको करने के लिए, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे करने हैं। पहले कारण जानिए कि कारण है क्या। शराब इंसान पी के इतना जो है बेहाल क्यों हो जाता है कि उसको कुछ नहीं दिखता। कई फैमिलीज की प्रॉब्लम इतनी है कि सुबह सुबह खाने ब्रेकफास्ट नहीं करेंगे लेकिन शराब पहले पी लेंगे, ऐसी प्रॉब्लम घरों में लोगों की है। सो, कारण क्या है इसका? दो मेन प्लेनेट है जो इसको इस आग में घी का काम करते हैं, वो है राहु और शनि। शनि और राहु इसके अंदर पूरी जो आग के अंदर घी डाल देते हैं और इसका खामियाजा परिवारों को भुगतना पड़ता है। बात शुरू कहां से होती है? चंद्र से। चंद्र क्या है? मन है। बात शुरू होगी बुध से। बुध क्या है? आपकी इंटेलिजेंस है। जब बुध अच्छा हो, इंसान इंसान बहुत इंटेलिजेंट होता है, उसको पता है मेरा अच्छा क्या है, मेरा खराब क्या है। मन जो ललचाता है, मन जब ललचाएगा तो वो इंसान वो काम करेगा जो शायद करना या ना करना ठीक है या सही है या नहीं है, वो बात की बात है, रिजल्ट बात की बात है। लेकिन अगर कोई चीज़ पसंद आ गई, मन ललचाया, तो हम उस चीज़ को पाने के लिए ज़्यादा अग्रसर हो जाते हैं। तो बात शुरू होगी चंद्र से, फिर बुध की बात करूंगा, फिर शनि और राहु, और कौन से घर रिस्पॉन्सिबल रहते हैं जब इंसान नशा करता है। केवल लोग आके पूछते हैं कि सर बच्चे की कुंडली देखना, इसमें कोई नशे के योग तो नहीं है, ये शराब के योग तो नहीं है, खराब योग तो नहीं है। बहुत लोग पूछते हैं आके, खासकर जब बच्चों की कुंडलियां डिस्कस होती हैं तो उसमें ये क्वेश्चन एक बहुत आमदा आता ही आता है कि सर ऐसा तो नहीं है, बच्चा बाहर बैठा हुआ कहीं पी तो नहीं रहा, बच्चा बाहर बैठा हुआ नशा तो नहीं कर रहा। कारण सुनिए उसका। आज चंद्र खराब हो, इंसान का मन जो है बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाएगा, चाहे चीज़ अच्छी हो चाहे बुरी हो। बुध खराब हो, बुध कुंडली में अच्छे घरों में ना हो, एंटी राशियों में हो, एंटी नक्षत्रास में हो, या ऐसे पोजीशन में हो जहां उसको सपोर्ट नहीं मिल रही, डिग्रीकली वीक हो, तो इंसान की इंटेलिजेंस, बुद्धि काम नहीं करती। कहते हैं ना कि इसकी तो बुद्धि काम नहीं कर रही, वो बुध की वजह से बुद्धि बिगड़ जाती है। जब बुद्धि बिगड़ेगी तो ही इंसान वो काम करेगा जो उसके लिए नुकसानदायक होगा। सो बुध यहाँ पे बहुत रिस्पॉन्सिबल है। चंद्र मन ललचाएगा और आपका बुध जो है वो आपको डिसाइड करने में मुश्किल हो जाएगा कि ये आपको सही है या गलत है। बुध वक्री हो तो इंसान अच्छा करने के बजाय उल्टा करता है अपने फायदे के लिए। बुध वक्री हो, ध्यान से सुनिएगा, बुध वक्री हो इंसान इंटेलिजेंट होगा, ऐसा नहीं है बुध वक्री हो और इंसान इंटेलिजेंट ना हो, इंसान इंटेलिजेंट होगा, लेकिन इंटेलिजेंस कहां होगी? गलत काम में। इतना शातिर होगा, इतना शातिर होगा कि वो गलत काम कैसे करना है उसकी वो क्लासेस दे रहा होगा। सोसाइटी के अगेंस्ट आके क्या काम कैसे करना है इंटेलिजेंस से। यहां बात सही या गलत की नहीं हो रही, यहां बात हो रही है इंटेलिजेंस की, कि इंटेलिजेंस किस तरफ है। इंटेलिजेंस गलत काम की तरफ है। और गलत का आपने देखा होगा पुनीत जी, आप भी बड़े अवेयर हैं, आजकल साइबर क्राइम बहुत बड़ा हुआ है, ठीक है जी।
जी।
और साइबर क्राइम और आपके जो मोबाइल्स के थ्रू आप पेमेंट्स करते हो, और उसमें भी बहुत सारा गुण लगी हुई है, उसके अंदर भी, उसके अंदर भी सेंध लगी हुई है, तो लोगों के अकाउंट में से पैसे निकल जाते हैं। वो कौन कर रहा है? वो वो लोग कर रहे हैं जो बहुत इंटेलिजेंट है, वो पढ़े लिखे भी नहीं है। मैंने पूरा एक आर्टिकल पढ़ा था पेपर में, वो पढ़े लिखे भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन दिमाग इतना शातिर है कि किसी आईटी टॉपर को वो फेल कर जाए। कहीं ना कहीं तो लूप होल है। इतने स्ट्रॉन्ग सिस्टम के बाद भी कोई बंदा बाहर से आके सेंध लगा रहा है, आपके अकाउंट के अंदर पैसे निकल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं तो गलत बुद्धि का इस्तेमाल हो रहा है। ये होता है वक्री बुद्धि, ये होता है खराब बुद्धि, ये होता है वीक बुद्धि, कि दिमाग तो बहुत तेज लेकिन गलत काम की तरफ। सिमिलरली शराब, पता है शराब से लिवर डैमेज होगा, हमें मालूम है। Alcohol की जब बॉटल लेते हैं लोग, उसके ऊपर साफ साफ लिखा है alcohol is injurious to health, लेकिन हम फिर भी लेते हैं और इतना पीते हैं क्योंकि लिमिट से बाहर जा रहा है। लिमिट से बाहर हर चीज़ नुकसान करेगी। खाना ज़्यादा खाएंगे पेट खराब होगा ही होगा, लिमिट से बाहर जाएंगे तो ये चीज़ें होंगी होगी। चंद्र बुध बात आ गई है राहु और शनि की। राहु अपने नक्षत्र में हो जाए तो बहुत पावरफुल हो जाता है। राहु केतु के नक्षत्र में आ जाए तो पावरफुल होता है, लेकिन दिमाग काम करना बंद कर देता है। राहु अपने नक्षत्र में हो और आपको आपके कुंडली के एट्थ हाउस को, बारहवें घर को, बारहवें घर को यानी कि बारहवें भाव को अगर इफेक्ट कर रहा है तो इंसान नशा करता है। ज़्यादा पावरफुल हो तो भी इंसान नशा करता है। राहु नीच का हो तो इंसान नशा हद से ज़्यादा करना शुरू कर देता है। राहु के अधीन अगर इंसान नशा कर रहा है, राहु की वजह से अगर नशा कर रहा है इंसान, तो उसका नशा बहुत दूर तक जाता है और लिमिटलेस होता है। राहु है क्या? राहु लिमिटलेस प्लेनेट है, जिसको सीमाओं से कोई लेना देना नहीं है, उसके लिए लिमिट बाउंड्री कुछ नहीं है। शनि की बाउंड्री है, राहु की कोई बाउंड्री नहीं है। राहु के से इफेक्टिव इंसान हर वो इंसान काम करता है जो लिमिट से बाहर होता है, चाहे वो कामयाबी हो चाहे वो बेइज्जती हो, चाहे वो किसी तरह का कलंक लगवा दे, लेकिन लिमिट से बाहर। खानदान में कोई बच्चा पैदा ऐसा हो जाता है जो खानदान के ऊपर कलंक लगवा देता है। इस पर कई बार ऐसा होता है, घर के बर्तन तक, कपड़े तक बिकवा देती है ऐसी संतानें।
खराब राहु हो तो ऐसी नौबत आती ही आती है। राहु के राहु केतु के नक्षत्र में हो इंसान नशा करके छोड़ देता है, लेकिन राहु अपने नक्षत्र में हो तो नशा कर रहा हो इंसान, तो इंसान से नशा छुड़वाना मुश्किल हो जाता है, वो इंसान नहीं छोड़ता। रिहैब सेंटर में जाता है, रिहैब सेंटर में जाके इलाज होता है, वहां से जाके वापस आके दो महीने तीन महीने के नशा छोड़ेगा, लेकिन फिर दोबारा शुरू कर देगा। ये ऐसा देखा गया है। राहु केतु के नक्षत्र में हो, केतु क्या है? केतु आइसोलेशन है। केतु एक ऐसा प्लेनेट है जिसे जहां इंसान चीजों को छोड़ देता है। एक मैंने पहले भी एक बार कहा था कि केतु का जो एपिसोड किया था कि केतु के केतु ऐसा है जो फ़कीर की रखता है, उसकी जो रहती है क्वालिटी रहती है फ़कीर की रहती है कि चीज़ों को छोड़ देना। राहु केतु में नक्ष, के नक्षत्र में आ जाए, सर्टन टाइम पे आके, सर्टन टाइम पे आके, सर्टन एज में आके इंसान नशा छोड़ देता है, त्याग कर देता है, क्योंकि केतु त्याग है, त्याग कर देता है। लेकिन राहु अपने नक्षत्र में हो तो निशा, जो नशा है वो छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। शनि, शनि भी बहुत रिस्पॉन्सिबल है। शनि, क्योंकि शनि शराब है, और केवल उपाय करवाए जाते हैं शराब के कि आप जो है चलते पानी में शराब को बहा दें छुड़वाने के लिए। कई बार शराब कपड़ों में रखवाई जाती है, वार्डरोब में रखवाई जाती है। कई उपाय ऐसे करवाए जाते हैं कि आप Alcohol को, शनि को विराजमान करो अपने घर के अंदर। वो दैत्य कुंडलियाँ होती हैं, देव कुंडलियों में ऐसे उपाय कई बार नहीं करवाए जाते, बहुत सर्टन कंडीशंस होती हैं उसकी। लेकिन शनि अगर नीच के हों तो नीचता करेंगे करेंगे। शनि खराब हो, शनि राहु कंजक्ट हो तो भी इंसान ये, क्योंकि ये फॉर्मेशन है एक पितृदोष की, ऐसा इंसान भी ऐसा काम करेगा जो खानदान के अगेंस्ट होगा, जो फैमिली के अगेंस्ट होगा, जो सोसाइटी के अगेंस्ट होगा। सोसाइटी के अगेंस्ट जाने के लिए राहु रिस्पॉन्सिबल है। शनि खराब हो, शनि नीच हो, शनि नीच अपने खराब नक्षत्रों में हो, शनि अपने एंटी राशियों में बैठे हो तो भी शनि खराब कर जाते हैं। कई बार इंसान को शराब का बिजनेस सूट कर जाता है, बहुत सूट करता है और वो इंसान बहुत राइज करता है उसमें। वो कंडीशन है कि उसमें कुंडली के अंदर शनि की पोजीशन क्या है। लेकिन शनि राहु पूरे पूरे रिस्पॉन्सिबल हैं जब इंसान शराब करता है। शनि का या राहु का कनेक्शन आठ, आठवें घर से, शनि का राहु का कनेक्शन बारहवें घर से, शनि का राहु का कनेक्शन दूसरे घर से भी हो तो भी इंसान नशा करता है, शराब का खास करके। शुक्र इन्वॉल्व हो तो इंसान शराब सिर्फ और सिर्फ अपने स्टेटस को दिखाने के लिए पीता है, क्योंकि शुक्र जो है ये स्टेटस है। शुक्र जो है आपका, वो आपका चीज़ों को इस समाज में जितनी भी चीज़ें हैं जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं उसको भोगने का कारक है। सो शुक्र कंजक्ट हो शनि के साथ तो इंसान दिखाने के लिए, स्टेटस के लिए कि मैं बहुत हाई सोसाइटी को बिलोंग करता हूँ, उसके लिए इंसान जो है शराब पीता है। चाहे वो दो पैग लगाए, चाहे वो चार पैग लगाए, लेकिन वो ढंग से पिएगा, पी के सड़कों के ऊपर गिरेगा नहीं, पी के नालियों में लुढ़केगा नहीं, पिएगा स्टेटस के लिए, स्टैंडर्ड के लिए, दिखाने के लिए कि मैं जो है, मैं, मेरा ये स्टेटस है, मैं इसलिए पीता हूँ। लेकिन शनि राहु कंजक्ट हो तो इंसान सड़कों में भी गिरेगा, नालियों में भी लुढ़केगा और वो हर काम करेगा जो एक फैमिली के लिए बहुत इंसल्ट का कारण बन जाते हैं।
सो ये एक छोटा सा एनालिसिस मैंने आपको बताया कि ये इस वजह से कुंडली के अंदर ये योग हो तो इंसान शराब की तरफ बढ़ता ही बढ़ता है और लिमिट से बाहर जाके वो हर काम कर जाता है जो इंसल्ट का कारण बन जाते हैं।
Sunil ji, इतनी सारी बातें हैं, हमने इतने सारे एपिसोड्स किए हैं, हमने डिप्रेशन के ऊपर किया है, सुसाइड टेंडेंसीज के ऊपर किया है, हमने इतने सारे एपिसोड्स किए हैं और कमाल की बात यह है कि शराब के साथ, नशे के साथ ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं।
जी। जी। जी।
तो क्या इसके उपाय भी इन सब के साथ जुड़े हुए होंगे?
जी।
क्योंकि हम अगर ये कहें कि आज का ये एपिसोड सिर्फ शराब के ऊपर है तो ये गलत होगा।
जी जी।
ये शराब के ऊपर नहीं है, ये उन घरों के ऊपर है जिनके घर तबाह हो गए हैं। और शराब पीने की वजह से चाहे वो इंसान डिप्रेशन में चला गया हो, किसी और तरह से एक्सट्रीम हो गया हो, बदतमीज़ हो गया हो या किसी एक्सीडेंट में ही चला गया हो, लेकिन वजह जो है वो शराब है, लेकिन उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बहुत सारे हैं।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जी। जी। सारे आप सही कह रहे हैं पुनीत जी। एक्सेसिव जो चीज़ें होती हैं वो नुकसान करती ही करती हैं। बात आपने ठीक कही है कि सिर्फ जो शराब ही कारण है, क्योंकि एक्सेसिव शराब, हम यहाँ पे लिमिट्स की बात नहीं कर रहे, हम लिमिट्स के बाहर की बात कर रहे हैं। लिमिट्स की बात जब चीज़ें बाहर जाती हैं तो नुकसान होते ही होते हैं, बड़ी क्लियर सी बात है। बच्चे, छोटे बच्चे जो हैं घर से बाहर जाके ड्रिंक ले लेते हैं और माँ बाप को कई बार पता भी नहीं चलता, और जब पता चलता है तो पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है। मैं इसलिए कहता हूँ कि जब कुंडली, जब बच्चा पैदा होता है तो कुंडली ज़रूर दिखा दिया कीजिए। कई लोगों को मैंने कई बार बोला कि चौदह साल तक उपाय नहीं करने चाहिए। मैंने बहुत बार बोला है, यहाँ पे कन्फ्यूज़न रह गई काफ़ी लोगों को कि सर हमें लगा कि चौदह साल तक कुंडली दिखानी नहीं है। कुंडली तो पैदा होते ही दिखानी चाहिए, जब बच्चा पैदा होता है कुंडली दिखा देनी चाहिए। बहुत सी चीज़ें जो है बचपन में ही जो है पैदा होते ही कई उपाय हो जाते हैं। गंडमूल है, पैदा होते ही आपको करवाने पड़ते हैं। मूल नक्षत्र में अगर बच्चा पैदा हुआ है या कोई ऐसे नक्षत्र जो छः नक्षत्र हैं उनके अंडर पैदा हुआ है तो आपको गंडमूल सत्ताईस दिनों में करवाने ही करवाने पड़ते हैं, अदरवाइज वो बाद में करवाने पड़ते हैं। तो बच्चे की कुंडली बचपन में दिखा देनी चाहिए, जब बच्चा पैदा होता है तभी बनवा लेनी चाहिए, दिखा देनी चाहिए। उपाय बच्चों के हाथ से कई सर्टन ऐसे वैदिक बड़ी रेमेडीज हैं जो बच्चों के हाथों से करवाई नहीं जाती। नारियल की रेमेडीज बहुत सोच समझ के बच्चों के हाथों से करवाई जाती हैं, कई बार करवाई जाती हैं, कहा जाता है कि आप बच्चे को मत लेके जाइएगा, खुद जाके मंदिर में चढ़ाइएगा। सो कुंडली दिखानी चाहिए। ऐसे योग कुंडली में हो तो उसका रेक्टिफिकेशन बचपन में ले लेना चाहिए ताकि आगे जाके तंग ना करे। अगर कुंडली आपका आईना है, किसी का भी आईना उसकी कुंडली होती है, और कुंडली अगर हो आपके पास तो आप उसको एनालिसिस करवाएं। योग अगर आपको लग रहा है कि कुंडली में ऐसा बना हुआ है, मैं आपको एक दो योग बताता हूं, वो आप चेक कीजिए कुंडली के अंदर। राहु नौ नंबर राशि में लिखे हों, शनि मेष के अंदर हो, एक नंबर राशि के अंदर हो, राहु छठे घर में हो। हालांकि राहु छठे घर का कहा जाता है कि दुश्मन बहुत होंगे लेकिन बिगाड़ कुछ नहीं सकेंगे, बात ठीक है, लेकिन इंसान कई बार अपना दुश्मन खुद बन जाता है।
अपना नुकसान खुद करता है। पाँव पे कुल्हाड़ी नहीं, जाके पाँव कुल्हाड़ी के ऊपर जाके मारता है। छठे घर का राहु, एट्थ हाउस का राहु, बारहवें घर का राहु, सेकंड हाउस का राहु अगर कुंडली में है तो आप बच्चे को कुंडली जरूर दिखाइए और इसका इलाज, इलाज ले लीजिएगा। हालांकि जो मैं आज आज इलाज बताने जा रहा हूं, क्योंकि ये एक ट्रीटमेंट होता है। आप ये कहें कि वन गो में, सिंगल गो में शराब छूट जाएगी तो ये गलत है, ये कहना बिल्कुल गलत है। जो मैं आज आपको रेमेडी देने जा रहा हूं वो एक सिंगल डे की रेमेडी नहीं है। मैं बड़ा क्लियर बोल दूं, मेरी बात में बहुत ट्रांसपेरेंसी होती है, मैं चीज़ों को घुमा फिरा के नहीं बोलता। जो मैं रेमेडी आज दूंगा वो आपको रेगुलर करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको चेंजेस में दिखेंगे। ये वन गो में आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। जब कोई पेशेंट बीमार होता है, डॉक्टर के पास जाता है, तो सिर दर्द हो उसके लिए एक टैबलेट लेके आपको फ़र्क पड़ जाएगा। लेकिन जब क्रोनिक प्रॉब्लम आ जाए कि इंसान को बेड पे लेटना पड़ जाए, उसके लिए डॉक्टर रेगुलर दवाई देता है, डोज बना के देता है, सुबह दोपहर दोपहर शाम या सुबह शाम। इसको रेगुलर आपको खाना पड़ेगा, इसको लगातार खाना पड़ेगा। ये रेमेडी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सर्टन डेज पे होंगी, सर्टन प्रिंसिपल्स में होगी, सर्टन रूल के साथ होंगी और रेगुलर करनी पड़ेगी, आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। हालांकि शराब छुड़ाना एक ट्रीटमेंट है, प्रॉपर ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट है। अगर आप इसको किसी इंसान को जो बहुत ड्रंकर्ड है वो उसको अगर आप एडमिट भी करवाते हो तो वहाँ भी ट्रीटमेंट चलता है। Astrology में भी ट्रीटमेंट होता है। तो ये जो आपको मैं आज ट्रीटमेंट देने जा रहा हूँ, एस्ट्रोलॉजिकल ट्रीटमेंट देने जा रहा हूँ, आप अपना जो भी इलाज करवा रहे हैं, मेडिकल करवा रहे हैं, रिहैब सेंटर में आप जाके अपने जो पेशेंट का इलाज करवा रहे हैं, वो सब कंटिन्यू रखिएगा। दुआ दवा दोनों जोड़नी है। दवा आप करवा रहे हैं, दुआ मैं आपको जो रहेगी उपाय के तौर पे दूंगा, दोनों कीजिएगा, फ़र्क जरूर दिखेगा, क्योंकि दोनों चीज़ें काम करती हैं। डॉक्टर कह देते हैं कि जब ऑपरेशन थिएटर से बाहर आते हैं, हमने दवा कर दी है, दुआ अब आप कीजिए कि आपका पेशेंट जो है ठीक ठाक होकर बाहर आ जाए, क्योंकि लिवर डैमेज के बहुत केसेस मेरे पास आते हैं। इसलिए आते हैं कि सर हमने बहुत दवाई दी है, क्योंकि लिवर डैमेज होता है तो उसको ट्रांसप्लांट किया जाता है, रिपेयर नहीं किया जाता, रिपेयर होता नहीं है। और ईश्वर ने जो हमें अंग दिए हैं, एक एक अंग का उनकी ये प्राइसलेस है, बिल्कुल प्राइसलेस है, और फ्री में मिले हुए हैं। और फ्री की चीज़ को हम शुरू से इंसान की आदत रही है, फ्री की चीज़ की वैल्यू नहीं होती। आंखें दी हैं, हम देख रहे हैं, पूछे उस इंसान से जिसके पास आंखें नहीं हैं। गुर्दे दो दिए हैं ईश्वर ने, पूछे उस इंसान से जिसके पास एक है। कुदरती चीज़ें हैं जो इंसान ने कुदरती हमें दी हैं। मुंह दिया हमने, कुंडली का सेकंड हाउस हमारे पास है और उसमें हम वो चीज़ डाल रहे हैं जो आपके मुंह के थ्रू पेट में जाके आपको खराबी करने, आपका शरीर खराब करने वाला है। कभी अपनी गाड़ी के अंदर पानी डाल के देखिए, वो नहीं डलता कभी इंसान से। कभी अपने जो आपका आपके इतने एक्सपेंसिव व्हीकल्स होते हैं उसके अंदर कोई घासलेट का तेल डाल के देखिए, कभी नहीं डलेगा। लेकिन शरीर है, फ्री में है, ईश्वर ने दिया है, उसको, उसके अंदर वो हर चीज़ हम करेंगे जो हमें अच्छी लगेगी, लेकिन इसका कॉन्सिक्वेंस हम कभी नहीं चेक करेंगे कि इसका नुकसान किस लेवल तक जाएगा। सो फ्री की चीज़ों का भी इंसान को वैल्यू करनी चाहिए, क्योंकि फ्री की मिली है तो बेपरवाह हो जाता है इंसान। बाद में जब पैसे लगते हैं इसके ऊपर, ये मशीन है, जब ये ख़राब होगी पैसे लगेंगे। और लिवर, खास करके लिवर की बात की जाए, किडनी फेल हो जाती हैं, लिवर ट्रांसप्लांट करवाने पड़ जाते हैं, कई बार शराब ही मैक्सिमम कारण निकलती है। सो इग्नोर मत कीजिए और लापरवाही मत कीजिए। जो एक रिकमेंडेड डोज होती है वो ही इंसान को लेनी चाहिए, लिमिट के बाहर जाके तो नुकसान होगा ही होगा। सो, मेरी आपसे रिक्वेस्ट भी है, इस पुनीत ने शुरू में बोला था कि आप इस शो को शेयर कीजिए, मैं भी कहूँगा शेयर कीजिए, क्योंकि जो रेमेडी लास्ट में बताऊँगा वो पता नहीं किस कितने घरों का और कितने इंसान, कितने लोगों की हेल्प कर जाएगी, क्योंकि ये रेमेडी एक बहुत बड़े संत से मुझे मिली थी जो मैं आज आपको दूंगा। ये रेमेडी
मुझे लग रहा है कि अभी क्यूरियोसिटी लोगों की बहुत ज़्यादा बढ़ गई होगी, क्योंकि क्यूरियोसिटी भी सही वर्ड नहीं होगा, यहाँ पे ज़रूरत ज़्यादा है।
जी। जी। ज़रूरत ज़्यादा है।
तो आ, मुझे लगता है कि इंतज़ार नहीं किए बिना तो हम पहले रेमेडी के ऊपर ही आ जाएं।
जी। <laughs> आप सभी का इंतज़ार मैं ख़त्म करता हूँ, आपको मैं रेमेडी बताता हूँ, क्योंकि रेमेडी इफेक्टिव है।
जी।
करनी कब है ध्यान से सुन लीजिएगा, प्रिंसिपल क्या है, रूल्स क्या है वो समझ लीजिएगा। ये रेमेडी आपको रात के टाइम करनी है और इस रेमेडी को करने के लिए दो दिन डिसाइड रहेंगे, एक अष्टमी का और एक अमावस्या का। ये दो दिन इस लगातार रेमेडी चलेगी, हर महीने चलेगी। जैसे अष्टमी पे करनी है वैसे ही अमावस्या पे करनी है, same to same ditto as it is करनी है। और इसको रेगुलर करते जाइए जब तक आपको लगता है कि पेशेंट आपके जो जिन जो ड्रंकर्ड जो है पर्सन है, जो पीते हैं बहुत ज़्यादा, उनको थोड़ा थोड़ा फ़र्क आना शुरू हो गया है, तो आप ये रेमेडी अगर वो बिल्कुल ठीक हो, हो गए हैं तो छोड़ सकते हैं। करना क्या है, आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, उसमें से चीज़ें क्या रहेंगी, एक वाइट पेपर लेना है आपने, सिंपल वाइट पेपर लेना है, साथ में लेना है आपको कुमकुम का पेस्ट, साथ में हल्दी का पेस्ट और काजल वो आप आंखों में लगाते हैं, सुरमा जिसको बोलते हैं वो, उसका पाउडर लेना है। कुमकुम का पेस्ट बना लेना पानी में डाल के, हल्दी का पेस्ट बना लेना और जो काजल रहेगा वो सूखा रहेगा। और नंबर नेक्स्ट क्या चाहिए होगा, वाइल्ड राइस चाहिए होंगे, दही चाहिए होगा और रेड चिलीज, रेड चिली के आपको बीज चाहिए होंगे, लाल मिर्च के बीज चाहिए होंगे। ये सारा सामान आपको चाहिए होगा। करना कैसे है वो भी आप समझ लीजिएगा। वाइट पेपर लीजिएगा, टाइम होगा रात का, रात का सनसेट के बाद का, कभी भी कर सकते हैं आप। बहुत क्वेश्चनिंग अब मत कीजिएगा कि सर टाइम क्या रहेगा, टाइम क्या रहेगा, मैं क्लियर कर रहा हूँ यहाँ पे। सनसेट के बाद का कोई भी टाइम ले लीजिए, सूर्य ढलने के बाद का टाइम। अब जिस देश में रहते हैं, जिस कोने में रहते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं, कहीं भी बैठ के कर सकते हैं। आपने एक पेपर लेना है, फेसिंग आपका वेस्ट की तरफ होना होगा, शनि की डायरेक्शन की तरफ आपका फेस होगा। फेसिंग वेस्ट करके पेपर सामने रखिएगा, तीन लाइनें खींचनी है, एक दो तीन। पहली लाइन आप खींचिएगा हल्दी की, दूसरी कुमकुम की, तीसरी उसकी काजल की।
इसके ऊपर आपने राइस डालने हैं, बॉइल्ड राइस। बॉइल्ड राइस के ऊपर थोड़ा सा आपने दही डाल देना है और दही के साथ ऊपर रख देने हैं आपने लाल मिर्च के बीज। ये आपका पूरा एक चीज़ का सेट तैयार हो गया। अब वाइट पेपर को इकट्ठा कीजिए, फोल्ड कीजिए। उस इंसान को जो इंसान बहुत ड्रिंक कर रहा है, बहुत नशा कर रहा है, ये ड्रिंक की बात कर रहा हूँ मैं, नशा सिंथेटिक नशे की बात नहीं कर रहा, शराब का नशा। जो इंसान शराब का नशा बहुत ज़्यादा कर रहा है उसके सिर से 11 टाइम्स क्लॉकवाइज सीधा घुमा दीजिए। 11 टाइम्स घुमाना है, ओम नमः शिवाय साथ साथ बोलते जाइएगा और जाके इसको ओवरनाइट या रात को या अगले दिन सुबह जाके इसको अंधेरे में किसी भी पीपल के नीचे रखाइएगा। मंदिर का पीपल नहीं होना चाहिए, बाहर ओपन साइड ग्राउंड साइड का पीपल होना चाहिए। ये मंदिर में रेमेडी नहीं करनी है। इस प्रोसेस को रिपीटेडली करते जाइए, अष्टमी में कीजिए, अमावस्या पे कीजिएगा, रेगुलर कीजिएगा, फर्क आपको खुद ब खुद दिखना शुरू हो जाएगा।
तो मुझे लगता है कि इस रेमेडी को अगर आप शेयर कर दें तो बहुत सारे लोगों का एक ही साथ आप भला कर सकते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि बताइए ऐसा क्या करें, क्या पुण्य कमाएं, कैसे अपने घर में बरकत लाएं। आप हमें पुण्य के कार्य के बताइए। स्पेशली आते हैं लोग सिर्फ पुण्य करने के लिए कि हम, आप बताइए कि हम कौन सा, कौन सी चीज़ करेंगे, कौन सा दान करेंगे कि सबसे अच्छा होगा हमारे लिए, हमारी किस्मत चमक जाएगी। तो इसको शेयर करना भी पुण्य का काम ही होगा, आप यकीन मानिए। वक्त थोड़ा रह गया है, गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज टिप नहीं लेंगे क्योंकि आज अगर हम टिप लेंगे तो बाकी सारी बात जो है वो छोटी हो जाएगी। आज ये जो आपको उपाय दिया गया है इससे बड़ी टिप कोई हो ही नहीं सकती इस एपिसोड में। तो गुड लक रिपोर्ट है, वीना वर्मा है, दुबई से हैं, कह रही हैं हस्बैंड से झगड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है, दो साल हुए मैरिज को, मैं अलग नहीं होना चाहती, तो प्लीज़ मेरी गुड लक रिपोर्ट मुझे जल्दी भेज दीजिए ताकि मैं अपनी ज़िंदगी जो है वो अच्छे से शुरू कर सकूं।
वीना जी नमस्कार। मैं वीना जी के थ्रू सबको मैसेज देना चाहूँगा कि जब शादियाँ होती हैं तो मैच मेकिंग ढंग से कराया कीजिए। वो तीन चीज़ें, गुण मिलते हैं, मांगलिक हैं या नहीं है, राशि मित्र हैं या नहीं है, सिर्फ इसके ऊपर पूरी की पूरी ज़िंदगी इंसान की डिसाइड कर दी जाती है। ये तीन चीज़ें पूरी पिक्चर का पाँच से सात परसेंट हिस्सा है। नेचर कैसी है कोई नहीं देखता, चंद्र की पोजीशन क्या है कोई नहीं देखता, आपके कुंडली का लगन क्या है कोई नहीं देखता, दशाएं कौन सी चल रही हैं कोई नहीं देखता। मैच मेकिंग बहुत ध्यान से किया कीजिए। मैच मेकिंग जब खराब होती है तो ऐसी मेल्स आती हैं, तो ऐसी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, तो ऐसे लोगों को परेशानी होती है। और लोग कहते हैं हमने तो कुंडली मिलवाई थी सर, कुंडली के छत्तीस में से बत्तीस गुण मैच करते थे। मैच गुण मैच पूरी पिक्चर का सिर्फ सिर्फ पाँच से सात परसेंट हिस्सा है। मांगलिक नॉन मांगलिक गुण मैच करने, राशि मित्र है नहीं है, बस इस पे पूरी इंसान का इंसान की शादी के ऊपर स्टैंप लग जाती है कि इसकी शादी कर दीजिए। कॉम्प्लिकेशंस बहुत बाद में आती हैं। कुंडली मैच मेकिंग अच्छा किया कीजिए। वीना जी आपकी कुंडली जब देखूंगा तो आपकी, आप एक काम कीजिएगा, कुंडली आप, क्योंकि आपकी मेल चूज हो रखी है, अपने हस्बैंड की डिटेल्स भी दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत बेमानी हो जाएगा कि सिर्फ आपकी कुंडली देख के ही मैं देख लूँ कि आपका झगड़ा क्यों हो रहा है। हस्बैंड हस्बैंड की कुंडली भेजिएगा, डिटेल्स आप शेयर कर दीजिएगा, कुंडली आपकी बनेगी, रिपोर्ट बनेगी, उपाय वहाँ पे जो होंगे मैं आपको भेजूंगा। आपको मैं ये दुआ करता हूँ कि आपकी जो लाइफ में हर्डल्स आ रही हैं वो सॉल्व हो जाएं।
तो आप सबकी ज़िंदगी में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, चाहे उसका रीज़न शराब है या कुछ और, वो हर्डल्स जो हैं वो दूर हो जाएं, ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसीलिए Astro OPD है। और आप अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए क्योंकि माहौल जो है वो लगातार और ही तरीके का हो रहा है, यानी कि कोविड नाइन्टीन जो है, जो कभी गया लग रहा था, वो फिर से एक बार दस्तक दे चुका है और जो माहौल है उसके हिसाब से ही हमें रहना होगा, एहतियात बरतनी होगी। ध्यान रखिए। धन्यवाद।